मोदी सरकार में रेलवे का तेजी के साथ विस्तार किया जा रहा है रेलवे संचालन को गती देने के लिए आग्राफोर्ट से यमना ब्रेज स्टेशन के बीच यमना नदी पर एक और पुल बनाया गया है जल्धी नए पुल पर ट्रेनों का संचालन शुरू हो जाएगा मंडल रेल प्रभंदक तेजब्रकाश अगरिवाल का कहना है कि नए पुल शुरू हो जाने के बाद ट्रेनों को गती मिलेगी यमना नदी पर रेलवे के द्वारा नए पुल बनाया गया है कुछ काम बाकी है इससे पहले अंगरेजी सासन काल के पुल से ट्रेन आगरा फोर्ट रेलवे स्टेजन से यमना बिरेच की तरब जाती थी सिंगल लाइन थी इसके चलते तेनों को रफतार नहीं मिल पाती थी उत्तर मद्दे रेलवे आगरा रेल मंडल के द्वारा गती सक्ती के माध्यम से नए पुल का निर्मान किया गया है लोई के भारी भरकम गाडर से ठीक उसी तरीके का पुल बनाया गया है जिस तरीके का अंगरेजी सासन काल में बनाया गया था मंदल एर प्रबंदक तेज़ परकास अगरवाल ने पुल का नेचनल किया जानकाई देते हुए बताया पुल के निर्माल के बाद टेनों की गती में बड़ोत्तरी होगी जिसकी लंबाई करीब 700 मीटर है और यह टोटल डवलिंग की लैंज जो हमारी आगरा फोर्ट से जमना बैंक स्टेशन के बीच की है करीब 2 किलो मीटर की है इससे पहले भी रेलवे के दोवारा युमना नदी पर इस्टेशी पुल का निर्माल किया गया था आगरा फोर्ट रेलवे इस्टेशन से युमना बिरिज जाने वाला पुल बेहद सक्ति साली बताया गया है दावा किया गया है पुल की गुलोबता पर खाज ध्यान दिया गया है कोई समझाथा नहीं किया गया है तूनला से या न्यू तूनला मितावली से आने वाली गाड़ी हैं जो हमारी आगरा फोर्ट और आंगे इदगा की तरफ जाती है या फिर कैंट की तरफ जाती है उससे मोबिलिटी में काफी इंप्रूमेंट होगा ऑपरेशनल एफिशेंसी बढ़ेगी अभी सेक्शन की लाइन कैपसिटी अभी चुकि सिंगल लाइन सेक्शन है तो अभी हम 132 परसेंट की कैपसिटी पे सेक्शन को यूज़ कर रहे हैं तो उससे फिर हमारी डबलिंग होने कारण ऑप्रिशनल एफिशेंसी बढ़ेगी फिर फर्दर हमारा और ट्रेनों को रेलवे स्टेशन से यूमना ब्रिज और आगरा फोर्ट रेलवे स्टेशन से यूमना ब्रिज रेलवे स्टेशन के लिए यूमना नदी पर पुलका निर्मान किया गया था शिटी रेलवे स्टेशन से यूमना ब्रिज जाने वाले स्टेशी पुलका पूरी तरीके से नमी किनी करन किया गया था आगरा फोर्ट और यमना ब्रिज पर डवल लाइन के लिए पुलका नर्मान किया गया है जिससे रेल संचालन को गती मिल सके राकिश कनौजिया सीन्यूज आगरा